मुख्यमंत्री जी बताएं, ये कौन सी महिला खुश है? जिसका घर उजड़ गया वो खुश है, या जिसका भाई भाई की मृत्यु होगी जहरीली शराब पीने से वो खुश है, या फिर जो वो माँ खुश है क्या जिसका बेटा चला गया? तो ये कौन सी महिला खुश है? और मुख्यमंत्री जी बिल्कुल मौन धारण किए हुए हैं। वो कहते हैं कि मैं किसी को सुनूंगा सुनूंगा नहीं, अपने अपना काम करते रहूंगा। अब आप बिहार के लोगों का बात नहीं सुनेंगे, अपनी जनता की बात नहीं सुनेंगे तो किसकी बात सुनेंगे? आप बिहार के मुख्यमंत्री हैं।
नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ रश्मि। बिहार में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की सरकार है, लेकिन ये सरकार कई वजहों से कटघरे में है, चाहे वो शराबबंदी कानून की हम बात करें या फिर लगातार बिहार में बढ़ रहे अपराध की। ऐसे में इन तमाम मुद्दे को लेकर बातचीत करने के लिए हमारे साथ Congress के नेता आदित्य पासवान हैं। उनसे जानेंगे कि आखिर क्यों CM Nitish कुमार मुख्यमंत्री के तौर पर फेल साबित हुए हैं। सबसे पहले तो News4Nation से बातचीत करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
नहीं, नमस्कार, आपका धन्यवाद कि आपने फिर से मुझे एक बार मौका दिया कि मैं आपकी बातों, अपनी बातों को आपके साथ, आपके थ्रू पूरे बिहार के लोगों तक पहुंचा सकूं। इसके लिए मैं आपको धन्यवाद देना चाहता हूं। अब इसके बाद अगर जो आपने अभी मुद्दा जो उठाया शराबबंदी, शराबबंदी पे मैं ज़्यादा थोड़ा बोलना चाहूँगा कि शराबबंदी तो बहुत अच्छी चीज़ है, क्योंकि शराब से कोई अच्छा चीज़ किसी को मिलता नहीं है, इसके सिर्फ दुष्प्रभाव ही हैं। लेकिन दिक्कत क्या है कि यहाँ असफल शराबबंदी की हम बात कर रहे हैं, और असफल शराबबंदी जब हो जाए तो वो नियम को फिर रहने का कोई तात्पर्य नहीं रहता है। अब आप देखें आज बिहार में पिछले दो महीने में कितने लोग, लोगों की मृत्यु हो गई नकली शराब और जहरीली शराब के कारण। मुख्यमंत्री जी के खुद के गृह जिला में ऐसा हुआ, गोपालगंज में जहाँ से मैं आता हूँ वहाँ कितने लोगों की मृत्यु होगी। अभी दो तीन दिन पहले सारण में चौदह पंद्रह लोगों की मृत्यु होगी, उनकी आंखों की रोशनी होगी। तो इस तरह के नियम को कंटिन्यू आगे करके रखना फिर कोई मतलब नहीं है। और मुख्यमंत्री जी बिल्कुल मौन धारण किए हुए हैं। वो कहते हैं कि मैं किसी को सुना सुनूंगा नहीं, अपने अपना काम करते रहूंगा। अब आप बिहार के लोगों का बात नहीं सुनेंगे, अपनी जनता की बात नहीं सुनेंगे तो किसकी बात सुनेंगे? आप बिहार के मुख्यमंत्री हैं और आप सर्वे करा लो, आप किसी की बात पे नहीं जाओ। जो हम लोग बोल रहे हैं आपके चैनल पे आके या और भी लोग जो बोल रहे हैं, आप उनकी बात पे नहीं जाके आप एक पब्लिक सर्वे कराइए। दस में से अगर नौ लोगों ने शराबबंदी को ख़त्म करने की बात ना की तो फिर सब लोग शांत हो जाएंगे। हम लोग सोचेंगे कि पब्लिक का ये पब्लिक चाहती है ऐसा हो, लेकिन ऐसा हो नहीं रहा है। नकली शराब मिल रही है, धड़ल्ले से मिल रही है, रोज़ लाखों रुपए का शराब जब्त हो रहा है, गाड़ियाँ जब्त हो रही हैं, लोग पकड़े जा रहे हैं, पीने वाले जेल में बंद हैं। अब आप देखिए बिहार के जेलों की क्षमता करीबन 45 से पचास हज़ार लोगों के रखने की होगी और आज 70 से अस्सी हज़ार लोग जेल में बंद हैं। न्यायालय पे न्यायालय पे बोझ पड़ चुका है। जेलों में जो लोग बैठे हुए हैं वो किस क्लास से हैं? गरीब हैं, दलित हैं, पिछड़े हैं, अति पिछड़े हैं, सब लोगों से जेल भरा पड़ा है। अब सोचिए जो आदमी एक दस हज़ार बारह हज़ार कमाने वाला अगर किसी कारण से उसने कहीं पी लिया और जेल चला गया तो उसके परिवार का क्या हाल हो रहा होगा? अगर वो तीन महीने चार महीने पाँच महीने से जेल में है तो कौन उसको देखने वाला होगा, उस परिवार को होगा? तो मुख्यमंत्री जी को इन, इन चीज़ों पर त्वरित ध्यान देना चाहिए। और देखिए ये आपका कर्तव्य है कि आप बिहार, बिहार को देखें। और जिद किस तरह की, ये तो बाल्यावस्था में जो बच्चे होते हैं जिद करते हैं कि नहीं ये खिलौना मेरा, मैं शेयर नहीं करूँगा किसी के साथ।
वही मुख्यमंत्री जी कर रहे हैं कि नहीं मैंने अब नियम बना दिया, अब ये गलत है सही है, मैं इससे पीछे नहीं हटूंगा। तो प्रधानमंत्री जी जो कृषि कानून पूरे भारत के लिए लाया था उसमें वो वापस हो गए, उन्होंने अपनी गलती का एहसास हुआ। तो गलती का एहसास करके आप बिहार के लिए, बिहार के लोगों के लिए हैं, तो बिहार के लोगों की अच्छाई के लिए आप इस शराबबंदी को निरस्त करें। हमारा आपके माध्यम से मुख्यमंत्री जी से निवेदन है कि कृपया इस पर ध्यान दें और अपने मौन को तोड़ें। आप बिल्कुल मौन धारण, लोग मर रहे हैं और मुख्यमंत्री जी मौन धारण करके बैठे हुए हैं, तो ये इसका कोई मतलब नहीं बनता है।
लेकिन बात अगर करें तो CM nitish कुमार समाज सुधार यात्रा पे भी निकले हुए थे और उनकी तरफ से दावे भी किए जा रहे हैं कि शराबबंदी कानून से महिलाएं काफ़ी ज़्यादा खुश हुई हैं, जो महिलाएं की, महिलाओं, महिलाओं की जो परसेंटेज है वो काफ़ी ज़्यादा है। ऐसे में बिहार के हित के लिए ये ज़रूरी है कि शराबबंदी कानून रहे बिहार में।
मुख्यमंत्री जी बताएं ये कौन सी महिला खुश है, जिसका घर उजड़ गया वो खुश है, या जिसका भाई, भाई की मृत्यु होगी जहरीली शराब पीने से वो खुश है, या फिर जो वो माँ खुश है क्या जिसका बेटा चला गया? तो ये कौन सी महिला खुश है? जो, जो शराब पहले मिलती थी पाँच सौ रुपये की, आज वो नकली शराब उसके तिगुना चौगुना दाम पे मिल रहा है। तो जिसको पीना है वो पी रहा है, अब वो जहरीली है क्या है उसका परिणाम आप हम सबके सामने है। तो कौन खुश है इससे? कोई मतलब नहीं है। और जहाँ तक समाज सुधार अभियान की बात है तो अब बिहार में अभी इतनी सारी चीज़ें हैं सही करने के लिए, हम बहुत पिछड़े हुए हैं। बिहार ज्ञान की धरती के नाम से जाना जाता है और माननीय मुख्यमंत्री जी ने इसने लेबर की धरती बना दिया। आज आप पूरे देश में जाइए और देखिए जहाँ भी उद्योग है या बड़ा बाजार है, आपको सिर्फ बिहारी लेबर मिलेगा। और कहीं से अगर लेबर की डिमांड होगी तो भाई बिहार से लेबर आप मंगा लो। तो ये कहाँ आपने हमें बिहार को ले के आ गए आप? एक समय था जब पूरे संघ लोक सेवा आयोग में बिहार अपना हमेशा बढ़ चढ़ के टॉप करता था, वहाँ पे हमेशा बिहार के ऑफिसर पूरे देश में काम करते थे। आज देखिए हम कहाँ हैं। आज टॉपर को नहीं मालूम है किस विषय में उसने टॉप किया, तो कहाँ शिक्षा भी खत्म हो गया। शिक्षा को, शिक्षा, शिक्षा व्यवस्था को आपने ध्वस्त करके छोड़ दिया, तो कोई मतलब नहीं है समाज सुधार यात्रा करने का। अब आप स्वास्थ्य सेवा का देखिए, अगर कोई सीमांचल के क्षेत्रों में अगर कोई किसी को इमरजेंसी हो जाए तो यहाँ आते राजधानी आते आते मर जाएगा। और यहाँ पे अगर आइए, आप आइए N M C H, P M C H या आई जी एम एस में, तो जानवरों जैसी व्यवस्था यहाँ पे है। तो क्या आप सोलह साल से राज कर रहे हैं किस चीज़ के लिए? क्यों नहीं ये चीज़ चीज़ें सुधरी? अभी थोड़े दिन पहले मैं पेपर में <coughs> पढ़ रहा था कि क्लस्टर्स बना करके एस सी एस टी के लिए साढ़े पाँच छः करोड़ में मॉडल स्कूल्स बनेंगे। तो आवासीय विद्यालय, अंबेडकर आवासीय विद्यालय पहले से बिहार सरकार ने बनाया हुआ है, जो पहले से अब बुरी स्थिति में पड़ी हुई है, जहाँ सिर्फ अनुसूचित जाति और अनुसूचित जाति के बच्चे पढ़ते हैं। अभी कुछ दिन पहले, करीबन पंद्रह बीस दिन पहले, भागलपुर में एक वाक्य आया कि अंबेडकर आवासीय विद्यालय के बच्चे जो हैं उन्होंने जिला अधिकारी का घेराव किया। क्यों किया? क्योंकि मूलभूत सुविधाएं उनको नहीं मिल रही थी। तो आपका ऑलरेडी जो अंबेडकर आवासीय विद्यालय है वो बुरी स्थिति में है, फिर आप साढ़े पाँच छः करोड़ रुपए बना करके अगर आप बिहार में पचास सौ स्कूल बनाएंगे तो क्या वो चल पाएगा ठीक से? ये एक घोटाला करने का एक नया तरीका है। ये, ये सब काला धन बन करके आज से चार साल पाँच साल बाद लोगों के यहाँ छापे में मिलेगा।
बहुत सारी चीज़ें हैं जो शराबबंदी के अलावा मुख्यमंत्री जी को करनी चाहिए, लेकिन मुख्यमंत्री जी ध्यान नहीं दे रहे हैं। आज देखिए इतना ज्वलंत समस्या है जो हम आप आज ध्यान नहीं दे रहे हैं। कोविड खत्म हो जाएगा लेकिन मास्क हमारे चेहरे से नहीं उतरेगा। क्यों? क्योंकि पोल्यूशन का लेवल इतना ज़्यादा बढ़ गया है। केंद्र सरकार की मैं इसमें प्रशंसा करना चाहूँगा कि राज्य, हर राज्य के हिसाब से 2200 करोड़ रुपए केंद्र सरकार ने दिया है आपको पोल्यूशन पे, प्रदूषण पे काम करने के लिए, जिससे कि डिफरेंट अपैरेटस लग सकें, प्रदूषण से लड़ सकें हम लोग, क्लीन एयर लोगों को मिल सके। लेकिन वो नहीं हो रहा है। बिहार सरकार ने क्या किया है, तारामंडल के सामने एक बोर्ड लगा दिया जहाँ से आप एयर पोल्यूशन लेवल देख सकते हैं, या फिर आप पुराना सचिवालय के पास जाइए वहाँ देख सकते हैं। अपैरेटस कहाँ है, क्लीन एयर कहाँ मिल रहा है। शराबबंदी जब हुई है तो लोग जहरीली शराब से मर रहे हैं, अब हम जहरीली हवा से भी मरेंगे। बिहार के लोग आने वाले दिनों में जहरीली हवा से भी मरेंगे। तो ये चीज़ है, शराबबंदी तो बिल्कुल ही कोई मतलब नहीं बनता है। अब, अब इसका कोई मतलब नहीं बनता क्योंकि बिल्कुल तरह असफल हो चुका है, फेल हो चुका है। तो मुख्यमंत्री जी से आपके माध्यम से हमारा ये विनय है, अनुनय है, इसको जो बोलिए कि इसको ख़त्म करें। पूरा देश बिहार को देख रहा है, हम बदनाम हो रहे हैं, बिहार के लोग मर रहे हैं, आपके लोग मर रहे हैं, इसको आप आगे कंटिन्यू कीजिए, नहीं कीजिए। मैं बड़ी विनम्रता से मुख्यमंत्री जी से आवेदन करना चाहता हूं, निवेदन करना चाहता हूं कि इस, इस ड्रैकोनियन लॉ को बिल्कुल जल्द से जल्द खत्म करें या ऐसी समीक्षा करें कि जिससे कम से कम लोगों की मृत्यु नहीं हो और शराब के कारण लोग जेल में ना सड़ें। यहाँ तक कि भारत के आपके मुख्य न्यायाधीश ने, सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश ने कह चुका है कि ये अदूरदर्शिता वाला ये नियम है। तो अब, अब अगर समीक्षा नहीं करेंगे, अब इसको ठीक नहीं करेंगे, शराबबंदी करना है, जारी रखना है रखें, लेकिन ऐसा करें जिससे कारण लोगों की मृत्यु नहीं हो, लोग जेल में सड़े ना। ये कोई मतलब नहीं है। आप बिहार के राजा हैं, मुख्यमंत्री हैं, आपको, आपको लोगों की तरफ देखना है। ये सिर्फ बोल के निकल जाएंगे आप कि मैं लोगों की बातों का नोटिस नहीं लेता हूँ, हम अपना काम करते रहेंगे, तो आप काम सही कीजिए ना भाई, सही काम आप नहीं कर रहे हैं। तो ये सब चीज़ें हैं और क्या।
आखिरी सवाल रहेगा कि गठबंधन में रहते हुए भी जीतन राम मांझी और बीजेपी की तरफ से शराबबंदी कानून को लेकर समीक्षा की बात कही जा रही है।
जो भी व्यक्ति सही बात करेगा, समाज का सच सही अच्छा चाहेगा, सही चाहेगा, वो ये गलत नियम को हटाने की बात करेगा, समीक्षा करने की बात करेगा, चाहे वो जीतन राम मांझी जी हों, चाहे वो वीआईपी हों, चाहे वो भारतीय जनता पार्टी हो, राष्ट्रीय जनता दल हो, Congress हो। अगर हम अपने समाज का अच्छा चाहते हैं तो बिहार में अब ये शराबबंदी नहीं होना चाहिए। अगर आप इसको कंटिन्यू करेंगे तो मतलब आप चाहते हैं कि लोग बिना वजह जहरीली शराब के कारण मरें। इसको जारी रखने का मतलब ये है कि मुख्यमंत्री जी लोगों का परवाह नहीं करते हैं, उनको अपने लोगों की चिंता नहीं है, उन्हें सिर्फ सत्ता से मतलब है।
तो ये थे हमारे साथ Congress के नेता आदित्य पासवान, जिन्होंने कई तरह की बातें कही। साथ ही साथ ये भी बताया कि अगर बिहार के लिए CM nitish कुमार चाहते हैं कि विकास हो तो उसके लिए सबसे पहले ज़रूरी है कि शराबबंदी कानून को ख़त्म किया जाए और अगर इसे लागू करना भी है तो सबसे पहले इसे लेकर समीक्षा होनी चाहिए। और इसके साथ ही प्रदूषण के मुद्दे को लेकर भी Congress पार्टी ने अपनी बात रखी है और बताया कि केंद्र की तरफ से जो पैसे, जो राशि राज्य सरकार को दी गई है,
एक सौ एक करोड़ रुपए दिए गए हैं।
अच्छा हाँ, और इसके साथ ही प्रदूषण को लेकर भी Congress पार्टी ने बताया है कि 101 करोड़ की जो राशि है वो केंद्र सरकार के द्वारा राज्य सरकार को दी गई है। ऐसे में इसे लेकर भी जो काम होता है वो बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की तरफ से किया जाना चाहिए ताकि प्रदूषण का लेवल बिहार में कम हो सके। फिलहाल के लिए इतना ही। ज्यादा अपडेट के लिए आप बने रहिए News4Nation के साथ। नमस्कार।